Hello everyone, welcome to BrainShocks. तो यार नाइलिट के जो दो Exam होने वाले अभी, SAMEER Scientist B, Scientist C और ICERT Scientist B, दोनों की Exam डेट अनाउंस हो चुकी है। ठीक है, तो हम इस वीडियो में Exam डेट, पैटर्न और सिलेबस डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले समीर की बात कर लेते हैं हम। समीर का जो Exam इन्होंने टेंटेटिव डेट दी है वो है 17 मई 2023। ठीक है, लोकेशंस यही भरी होंगी, सात ही लोकेशन है इसमें। दूसरा ICERT Scientist B, ठीक है, तो इसका वेबसाइट आप जाके देख सकते हो क्योंकि इसमें सिलेबस वगैरह सब दिया हुआ है। ठीक है, तो इसका दिया उन्होंने 21 मई। ठीक है, बिल्कुल 4 दिन का गैप है और ग्यारह दस से एक बजे इसका Exam है, 3 घंटे का। ठीक है, तो अगर हम पैटर्न की बात करें समीर का, इन्होंने इस साल एज सच कुछ पैटर्न मेंशन नहीं किया हुआ है, मतलब ओनली एडवर्टाइजमेंट में क्या लिखा है। अच्छा, एक चीज और है कि यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी दिए हुए हैं कैटेगरी वाइज। ठीक है, तो जैसे एटमॉस्फेरिक साइंसेज है, इसमें तो कैंडिडेट्स कम ही होते हैं, तो देखो 32 ही हैं। और यहाँ पे अगर देखा जाए साइंटिस्ट बी इलेक्ट्रॉनिक्स, यहाँ पे टोटल 1183 एप्लीकेशन हैं। ठीक है, कैटेगरी वाइज चेक कर सकते हो। दूसरा साइंटिस्ट सी एक्सपीरियंस वाली पोस्ट है, यहाँ पे 186। ठीक है, अगर हम बात करें जो इन्होंने एडवर्टाइजमेंट में क्या लिखा Exam के बारे में, आ, इन्होंने तो सिंपल इतना सा लिखा जो इस एडवर्टाइजमेंट में, ठीक है, 2000 मैं 23 लिख लेता हूँ, चलो इस एडवर्टाइजमेंट में लिखा इन्होंने जो पैटर्न है, गेट पैटर्न और गेट सिलेबस, ये चीज इन्होंने मेंशन की है बस। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने कुछ मेंशन नहीं किया वेबसाइट पे। बट जो लास्ट Exam हुआ था वो भी गेट, उसमें भी ये गेट पैटर्न और सिलेबस मेंशन किया था, उसमें सिलेबस तो गेट का दिया हुआ था। ठीक है, एक तो ये चीज है। सेकंड जो पैटर्न था, Exam पैटर्न ऐसा कुछ था कि Aptitude जैसे गेट में आता है सेम, 5 क्वेश्चन 1 मार्क्स के, 5 नंबर, 10 क्वेश्चन, सॉरी 5 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन 2 मार्क्स के, ठीक है, 10 नंबर, मतलब टोटल 10 क्वेश्चन। सेम इंजीनियरिंग मैथ्स का, ठीक है, ये मैंने five into one five, five into two ten, ठीक है, टोटल 10 क्वेश्चन। फिर जो टेक्निकल पार्ट है वो इन्होंने दिया 10 क्वेश्चन 1 मार्क्स के, 10 मार्क्स और कितने हो गए 10, 30 क्वेश्चन 2 मार्क्स के, ठीक है, 60, टोटल 40 क्वेश्चन टेक्निकल, ठीक है, टोटल 100 हो गए, 15 15 30 और 70 100, ठीक है, तो टोटल 60 क्वेश्चंस 100 मार्क्स, ऐसा पैटर्न उन्होंने लास्ट पेपर में दिया था। ठीक है, और टाइम 2 घंटे। ठीक है, तो गेट का सिलेबस है, गेट का पैटर्न है, ठीक है, बट लेवल गेट जैसा नहीं था लास्ट पेपर में जितना सुनने में आया। ठीक है, और पेपर नहीं दिया गया स्टूडेंट्स को, वापस ले लिया था। ठीक है, पेपर का लेवल ठीक ठाक था। ठीक है, तो ये बात होगी समीर की, क्योंकि पेपर भी हमारा टाइम भी 2 घंटे दिया था, तो ऑब्वियसली गेट लेवल तक का तो पूछेंगे ही नहीं। ठीक है, बस गेट के 1 मार्क्स तक के लेवल जो इजीली सॉल्व हो जाते हैं, प्लस जो नाइलिट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सभी वो आप अटेम्प्ट प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, सेकंड, अगर हम ICERT की बात करें, सबसे पहले पैटर्न इन्होंने अच्छे से चीज़ें दी हुई हैं। यहाँ पे देख सकते हो, देखो ये एडवर्टाइजमेंट में दिया था, स्कीम ऑफ रिटन एग्जामिनेशन, तीन घंटे का Exam है, 120 क्वेश्चन। ये पैटर्न है जो नाइलिट के अभी साइंटिस्ट बी, STQC या फिर MEITY के हुए थे, सेम 120 क्वेश्चंस होंगे, उसमें 65%, 65% ऑलमोस्ट मुझे लगता है कितने हो जाते थे, 78 है ना, 120 का 65%, हाँ 78 क्वेश्चन टेक्निकल है और 35 क्वेश्चन जो है जेनरिक एरिया 42, ठीक है। जेनरिक एरिया में उन्होंने मेंशन किया है logical, analytical reasoning capabilities, quantitative, qualitative ability, general awareness, aptitude, ठीक है। जनरल अवेयरनेस का उन्होंने जो साइंटिस्ट बी क्या है इतने क्वेश्चन नहीं पूछे हुए हैं, मेन Aptitude लॉजिकल रीजनिंग ज्यादा पूछा है, इंग्लिश थोड़ा कम पूछा हुआ है, ठीक है। जाके आप चेक कर सकते हो नाइलिट की प्लेलिस्ट में मैंने Aptitude तो बहुत पेपर सॉल्व कराए हुए हैं, ठीक है। तो अच्छा सोर्स है प्रैक्टिस करने का, ठीक है। तो ये इनका पैटर्न हो गया। बट सिलेबस में अच्छा वन मार्क्स से एक सवाल है, पॉइंट टू फाइव गलत का, और आपको रिटर्न में फिफ्टी परसेंट लेके ही आने हैं मिनिमम, दोनों सेक्शनल कट ऑफ भी है, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मिनिमम होने चाहिए दोनों में, और ओवरऑल भी मिनिमम होने चाहिए जनरल कैंडिडेट्स के लिए forty percent, OBC thirty percent, S C and PWBD, ठीक है। और इसमें चॉइस ऑफ सेंटर वगैरह आपकी आ जाएगी। बट इसमें एक और चीज़ ये भी है कि इन्होंने जो पोस्ट दी हुई है टोटल नौ पोस्ट है और ब्रांच वाइज नहीं दी हुई, तो मोस्टली मुझे लगता है ये कंबाइंड पोस्ट ही होंगी ईसी और सीएस की, बट सिलेबस दोनों का अलग अलग है, ठीक है। आप सिलेबस भी चेक कर सकते हो कि इसमें एक एक्स्ट्रा चीज़ क्या आती है, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, इसमें डिस्क्रीट मैथ्स, ठीक है, वो एक्स्ट्रा था। एक मिनट, इन्होंने इसका कुछ वेटेज दिया है, ठीक है, ऐसा कुछ वेटेज नहीं है कि मैथ इतने मार्क्स होगा, ठीक है। मैथ्स का सिलेबस सी एस ई सी दोनों के लिए कॉमन है, बट इसमें जो मैथ्स के कुछ टॉपिक्स हैं वो डिस्क्रीट मैथमेटिक्स के हैं जो कंप्यूटर साइंस के गेट में आता है, ठीक है। फिर बाकी चीज ईसी का syllabus basic electronics and electronics measurement, ठीक है, मेजरमेंट भी आ गया इसमें गेट के extra syllabus, analogue and digital circuit आ गया, कम्युनिकेशन आ गया, control system, network theory, micro processor extra आ गया, और कंप्यूटर एनिमेशन गेट में है, बट थोड़ा सा मुझे लगता है कुछ एक दो टॉपिक हो सकता है एक्स्ट्रा, वो चेक कर सकते हो। फिर एक बिल्कुल नया चीज़ है नेटवर्क एंड साइबर सिक्योरिटी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। अभी ऑलमोस्ट आज चार तारीख हो गई है, तो सत्रह और इक्कीस, ठीक है, ये तो बीच के दिन तो ऐसे निकल जाएंगे, तो ऑलमोस्ट आपके पास बारह तेरह दिन ही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, अच्छे से preparation करो। जो ऑब्वियसली आप सब लोग गेट का पढ़ के बैठे ही हो ना, मोस्टली सब लोग। जो चीजें लगता है कि वीक है, जो टॉपिक लगता है उस पर बहुत ज्यादा ध्यान दो, और स्पेशली जो ICERT का पेपर है उसमें Aptitude पर तो बहुत ज्यादा ध्यान दो, क्योंकि 35% वेटेज है Aptitude का इसमें, ठीक है। तो इसके अलावा कुछ डाउट हो नीचे कमेंट कर सकते हो, ठीक है। और वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.